क्या तुम लोग Pokemon के regular game खेलके बोर उचुके और तुम्हें चाहिए कुछ exciting और adventures क्या तुमको एश की तरह अपने दोस्तों के साथ Pokemon region explore करने है या फिर उनके साथ competitive करना है तो हाँ तुम बिल्कुल साई वीडियो पे आयो तो मैं आज तुम लोगों को ऐसी Pokemon की multiplayer game बताने वाला हूँ जिसमें कि तुम्हें एक नहीं दो नहीं बलकि चार Pokemon की regions मिलेंगे और इस game में तुम्हें Gen 7 के starters और Gen 7 तक के सारे Pokemon भी मिलेंगे और इस game की एक और खास बात है वो है कि इस game में खुद के कुछ event forms है जो की काफी जादा cool और cute से दिखते है इस game में जैसे कि तुम्हें बहुत सारे चीज़ें देखने को मिलेगी जैसे की PvE bosses होगे, PvE पे battle कर सकते हो, guild है and many more इस game में सिर्फ दो ही server है gold and silver जिसमें की all over the world के players play करते हैं इस game को काफी जादा interesting और exciting साई game है तो इस game का नाम है Pokemon Revolution Online इसे download करने के लिए basically तुम्हें इनके website पे जाना होगा and first of all तुमको वहाँ पे register करना है तो register करने के लिए कुछ नहीं बस तुम्हें अपना user name बनाना है and password create करना है and तुम्हें अपने Gmail वहाँ पे यूज करना पड़ेगा account create करने के लिए तो उसके बाद तुम्हें simply सी आ जाना है उनके home पे and वहाँ से download option से अगर तुम use करने Android या फिर Mac या फिर PC तो उसके according तुम यहाँ से वह download कर सकते हो file and उसके बाद वह download होने के बाद तुम्हें simply से आ जाना है उस folder में and extract कर लेना है जैसे तुम उस folder को open करोगे तो तुम्हें वहाँ पे cookie ball जैसा एक icon मिलेगा जिस पे double click करना है जिसे के हमारा game start हो जाएगा and इस game की सबसे खास बात है जो कि start में हमें हमारा सर्वच choose करना है तुम चाहो तो silver या फिर gold choose कर सकते हो लेकिन मैंने start में gold किया था and अब भी मेरा main account gold में ही है so मैं तो gold में login करूंगा जैसे तुम login पे press करोगे तो तुम्हें ऐसे कुछ link के आएगा unknown device request to confirmation email for the device by double clicking on this link तो simply से तुम्हें इस link पे click करना है जैसे तुम्हें इस पे click करोगे तो तुम्हारा कोल सा भी browser open हो जाएगा और यहां पे आ जाएगा please solve this caption to receive the email तो यहां पे simply ticker name not robot and उसके बाद तुम्हारे email पे एक message आता है जिसमें की write के होता है approve the device approved team से होता है वाला message तो तुम्हें simply से करना है approved device जैसे तुम approved device पे click करोगे तो एक ओर windows open होगा and वहां पे लिखके आएगा your device has been approved you can login now तो इसका मतलब हम लोग लोग इन करने के लिए ready है तो हमें सब कुछ यहां से close कर देना है and यहां पे ok press करने बाद में close and login करना है उसके बाद तुम्हें मिलेगा option जिसमें कि तुम लोग अपने character को customize कर सकते हो तो customization में हमें मिलता है हम लोग इसका hairstyle choose कर सकते eye color choose कर सकते cloth color भी choose कर सकते and many more and उसके बाद we are ready to go तो हम लोग spawn हो तो एक forest वाले area से यह से हमें नीचे आना पड़ता है उसके बाद हमें मिलता है brog and professor जैसे हम लोग नीचे की और आ जाते हैं तो हमें दिखता है Mew Mew को देखने के बाद Mew यहां से कैब हो जाता है फिर हमें मिलता है ना ना मिलता तो नहीं लेकिन हमें दिखता है Charizard और Dragonite की battle and उसके बाद अचनक से हम लोग आ जाते हमारे palette town में यानि कि हमारे hometown में जहांपे कि हमें हमारा start up Pokemon मिलने वाला है तो हमें option के लिए मिलते है जैसे की as usual Charmander, Squirtle, Bulbasaur and Pikachu तो अगर तुम लोग Pikachu के सबसे बेड़े fan हो तो मैं तुमको यह कहना चाहतो प्लीज पिकाचु को बिल्कुल भी चूस मत करना क्योंकि हमें जैसे की पता है कि वरेडेन फॉरेस्ट में Pikachu की कोई कमी नहीं तो वहाँ पे जाके तुम लोग कैच कर सकते हो लेकिन Squirtle, Bulbasaur and Charmander यह तीनो रेर पोकेज है तो मैं तुम लोग को यह एडवाइस करना चाहतो तो अगर तुम चाहर्मेंडर फैन हो तो चाहर्मेंडर के साथ जाओ यह फिर तुमको गेम को easy to win करना है Start के four badges तो तुम बलबसौर के साथ जा सकते हो तो simply से तुम्हें यहाँ पे तुम्हारा starter चूज करना है and you are ready to get on new adventure I guess तुम लोग कोई game काफी अच्छा लगा होगा अगर आपको कोई दिक्कत आती इस game के regards तो आप लोग मुझे इंस्टा पे contact कर सकते हो या फिर डिस्कॉर्ट पे भी and आपको story को लेकर कुछ problem इस game के तो you must have to watch apple code video apple code एक ऐसा चैनल है जहाँ पे की pokemon revolution के सारे episode अवेलेबल है तो वहाँ पे जाके तुम लोग देख सकते हो कि तुम्हें कैसे stories complete करनी है okay I guess that's enough for today मिलते एक और brand new video में until bye